अभी 29 अप्रिल को नामदार ने अपने ही जिला देश के साथ जो किया बाल काटने के बारे में जो बात कही यह आप सभी ने मीडिया में पढ़ा है पढ़ा है ना सुना है ना भाई और भेहनों कांग्रेस की यही असलियत है कामगारों का अपमान करने में इनको बड़ा आनन दाता है यह गरीब को मेहनत करने वाले को उसकी हैसियत दिखाने से कभी नहीं चुकते हैं साथियों बाल काटने वाला हो चौकिदार हो या फिर चाय वाला हो हर कोई अपने कवसल से खाता है कड़ी मेहनत करता है अपने परिशन से कमाता है वो ऐसे नामदारों की कुर्पा का महताज नहीं है साथियों नामदार परिवार के इस अहंकार को याद रखिए गया दोस्तों यह अपनान किसी एक व्यक्ति का नहीं है मेहनत कर हर इंसान का पान है पसीना बहाने वाले हर किसी को इन्होंने अपनी किया है नाम नारों वो दिन चले गए आप आपके पैसों पर हम पलते नहीं हैं हम अमारे पसीने पर पलते हैं कि और भाईयों पहनों मैं गरीबी जी करके आया हूं मैं मुसिवतों से जिन्गी काट करके आया हूं आर किसी भी किसी भी महनत करने वाले का जो अपने हाथ से मद्धुरी करके अपने हुनर से अपने कोशल से जो कमाता है जिन की गुजारता है कोई भी उसका अत्मान करता है वो अत्मान मैं उसे मेरा अपमान मानता है यह अपमान भिकानेर के एक युद का हुआ है यह अपमान भिकानेर के कौंग्रेस के जिराद्थ। क्या हुआ ऐसा नहीं है यह पान हम जैसे मेहनत कश लोगों का अपमान हुआ है कि और भायों भेनों इनके इस अहंकार ने कि यह हंकार है कि इस अहंकार ने देश के बड़े-बड़े नेताओं को राज्यों को मुख्मंत्रियों तक को नहीं छोड़ा है कि देश के पुर्वप्रधान मंत्रियों को उन्होंने नहीं छोड़ा है आपको इनका पूरा हिसाब करना है अर्भिकानेर के पाद मोका आया है यह मोका जाने मत दीजिए दोस्तों